हेलो दोस्तों टेक गयो तो मैं आप सब कर स्वागते हूं तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बहुत हूंगा कैसे आप अपने Amazon Prime Membership को गैंसिल कर सकते हो दोस्तों आप सब जानते ही होंगे कि Prime Membership लेते लेते टाइम आपको debit card या credit card से आपको payment करने का रहता है मानलों अगर आपने एक मेने का membership लिया हुआ है तो जैसे ही एक मेना खतम होने बाद आपका membership automatic renew हो जाती है और आपके bank account से आपके पैसे auto debit हो जाते है तो दोस्तों अगर आप चाहते हों कि आपके account से आपके पैसे auto debit ना हो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप इसे रोग सकते हैं तो चले दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो यहां पर मैं आ चुका हूं मेरा मोबाईल स्क् चेक किजिए यहाँ पर यूवर एकाउंट पर आपको जाना होगा प्राइम मैनेज प्राइम मेंबर्शिप लोड हो रहा है और इसके बाद आपको नीचे जाना होगा देख़ यहाँ पर हमें दू अप्शन लिख रहे है तो इसमें पहला वाला अप्शन क्लिक करने का हैं एन मेंबर्शिप एन बेनिफिट्स यहाँ पर हमें फिर से नीचे जाने का है यहां पर फिर से हमें दू आप्शन दिख रहे हैं तो हमें सेकंड वाल आप्शन क्लिक करने का है continue to cancel यह हमें confirmation पूछ रहा है फिर से हमें सेकंड आप्शन पर क्लिक करने का है continue to cancel देखिए यहां पर हमें दिख रहा है end on March 1st 2021 क्योंकि मेरा मेंबर्शिप फर्स्ट मार्च को end खतम होने वाला है तो इसलिए यहां पर फर्स्ट मार्च शो कर रहा है तो मैं यहां पर end कर देता हूं end on March 1st 2021 तो दोस्तों देखो यहां पर आ चुका है auto renew cancelled successfully तो दोस्तों अब मेरे एकाउंट से कोई भी पैसे auto debit नहीं होंगे क्योंकि मैंने मेरे मेंबर्शिप को cancel कर लिया है अगर आप भी चाहते हो कि आपके bank account से पैसे auto debit ना हो तो यह simple steps follow कर लीजिए इसे करने के बाद आपके bank account से कोई भी पैसे कट नहीं होंगे अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like कर देना, share कर देना और comment भी कर देना और मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भुले तो जलिए दोस्तों मैं आप से मिलता हूं आपके लोगे लोगे अगले में आपके ले, बाद बाद what we do here is go back